Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास 10 से एक और इम्पॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है a triumph of surgery. और इस चैप्टर के जो राइटर हैं उनका नाम है जेम्स हेरियट। तो ये जो हमारा चैप्टर है ये एक छोटे से डॉग के बारे में है जिसका नाम ट्रिकी रहता है और उसकी जो मिस्ट्रेस थी यानी उसकी जो मालकिन थी वो उससे बहुत ज़्यादा ही प्यार करती थी और वो उसका कुछ ज़्यादा ही केयर करती थी, यानी वो उसे कुछ ज़्यादा ही खिलाया करती थी, जिसकी वजह से वो जो डॉग है वो बीमार पड़ जाता है, वो इल हो जाता है। तब उसकी जो मिस्ट्रेस है वो उसे एक वेटरनरी सर्जन के पास लेकर जाती है। तो क्या वो सर्जन उसका ऑपरेशन करता है, क्या वो डॉग रिकवर कर पाता है भी या नहीं? तो चलिए स्टोरी को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आखिर क्या होता है। तो चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बताती चलूँ कि a triumph of surgery में ट्रायम्फ का मतलब होता है विक्ट्री। तो चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। तो मिस्टर हेरियट यानी कि हमारे स्टोरी के जो नरेटर हैं वो हमें कहानी सुनाना शुरू करते हैं। वो कहते हैं कि वो ट्रिकी के लिए बहुत ज़्यादा ही परेशान थे। ट्रिकी जो कि एक पेट डॉग था। तो नरेटर यानी कि मिस्टर हेरियट रास्ते पर गाड़ी चला रहे होते हैं, ऑब्वियसली रास्ते पर ही चलाएंगे। तो अचानक से वो अपना गाड़ी जो है वो रोक देते हैं क्योंकि उन्हें सामने ट्रिकी अपने मिस्ट्रेस के साथ दिखाई देता है। और नरेटर ट्रिकी को देखकर एकदम ही शॉक हो जाते हैं क्योंकि ट्रिकी जो है वो बहुत ज़्यादा ही मोटा हो गया था, वो एकदम ब्लॉटेड सॉसेज की तरह लग रहा था, यानी फुला हुआ सॉसेज की तरह लग रहा था। वो बहुत ज़्यादा ही मोटा हो गया था। उसकी जो आंखें थी वो एकदम लाल और वाटरी हो गई थी टायर्डनेस की वजह से, और उसका जो टंग है वो निकला हुआ था। तो जब मिसेस पम्फ्री मिस्टर हेरियट को देखती हैं तो वो अपना एक्सप्लेनेशन देना शुरू कर देती हैं। वो कहती हैं कि देखिए मिस्टर हेरियट, मुझे लगा कि ट्रिकी जो है वो मैल नरिश्ड हो गया है, वो अंडर नरिश्ड हो गया है क्योंकि उसके अंदर कोई एनर्जी या कोई एक्साइटमेंट ही नहीं बचा था। इसलिए मैं उसे रेगुलर मील्स के बीच बीच में, यानी जो हम रेगुलर मील लेते हैं उसके बीच बीच में मैं उसे कुछ मॉल्ट, कॉड लिवर ऑयल और बोल ऑफ हॉर्लिक्स दिया करती थी ताकि उसे रात में अच्छे से नींद आए। तो मिसेस पम्फ्री ट्रिकी को इतना सब कुछ खाने के लिए देती थी, इसके बावजूद भी वो मिस्टर हेरियट से कहती हैं कि मिस्टर हेरियट, मैं ट्रिकी को बस इतना ही देती थी और ज़्यादा खाने के लिए नहीं देती थी। तो अब जो नरेटर है वो मिसेस पम्फ्री से पूछते हैं कि क्या आपने स्वीट्स देना बंद किया था जैसा कि मैंने आपको कहा था? तो इस पर मिसेस पम्फ्री जो है वो रिप्लाई करती हैं कि हाँ, मैंने कुछ दिनों के लिए किया था, बट क्योंकि ट्रिकी जो है वो बहुत ज़्यादा ही कमज़ोर दिख रहा था, इसलिए मैं उससे इतना हार्श नहीं हो पा रही थी और मुझे ना चाहते हुए भी उसे देना पड़ता था। और वो मिस्टर हेरियट से ये भी कहती हैं कि वो उसे केक और चॉकलेट खाने से भी नहीं रोक पा रही थी क्योंकि वो उसके फेवरेट थे। तो अब जो नरेटर है वो ट्रिकी के प्रॉब्लम को समझ चुके थे। ट्रिकी जो है वो एक ग्रीडी यानी लालची कुत्ता था और वो किसी टाइम पर खा सकता था, यानी दिन में उसे कोई भी टाइम पर खाना दे दो वो चुपचाप खा लेगा। और तो और अगर उसका पेट भरा हुआ भी है फिर भी वो खा लेता था, यानी उसे खाने को मना करना आता ही नहीं था। तो अब जो नरेटर है वो उन सभी चीज़ों के बारे में सोचने लगते हैं जो कि मिसेस पम्फ्री ने उन्हें बताया ही नहीं था। फिर जो नरेटर है वो मिसेस पम्फ्री से पूछते हैं कि क्या वो ट्रिकी को रेगुलर एक्सरसाइज करवाती हैं, जिस पर मिसेस पम्फ्री जो है वो रिप्लाई करती हैं कि वो कभी-कभी ट्रिकी को वॉक पर लेकर जाती हैं जैसा कि वो लाई हुई हैं, लेकिन उसका जो रिंग थ्रोइंग एक्सरसाइज है वो नहीं हो रहा है क्योंकि उनका जो गार्डनर है जो कि ट्रिकी को रिंग थ्रोइंग एक्सरसाइज करवाया करता था वो बहुत दिनों से उनके घर नहीं आ रहा है क्योंकि उसको क्योंकि उसको लुम्बैगो हुआ है, यानी उसके लोअर बैक में पेन है, इसलिए। तो कुछ दिनों से ट्रिकी का जो रिंग थ्रोइंग एक्सरसाइज है वो नहीं हो रहा है क्योंकि उनका जो गार्डनर था जो कि ट्रिकी को ये एक्सरसाइज करवाया करता था वो कुछ दिनों से नहीं आ रहा है क्योंकि उसको लुम्बैगो हुआ है, यानी उसके लोअर बैक में पेन है, इसलिए। तो इतना सब कुछ सुनने के बाद जो नरेटर है वो अब सीरियसली बात करना शुरू कर देते हैं मिसेस पम्फ्री से और वो कहते हैं कि देखिए मिसेस पम्फ्री, अगर आप ट्रिकी के खाने के हैबिट को कंट्रोल नहीं करेंगी और अगर आप उसे ज़्यादा से ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करवाएंगी तो वो जल्द ही बीमार पड़ जाएगा। और वो उनसे ये भी कहते हैं कि उन्हें खुद को स्ट्रॉन्ग रखना पड़ेगा और ट्रिकी के साथ स्ट्रिक्टली बिहेव करना पड़ेगा और उसको एक डाइट पर रखना ही पड़ेगा। तो मिसेस पम्फ्री जो है वो एक्सेप्ट करती हैं कि मिस्टर हेरियट जो कुछ भी कह रहे थे वो बिल्कुल ही सच था, लेकिन उनके लिए ट्रिकी को मना करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। वो ट्रिकी को रिफ्यूज़ नहीं कर पाती थी। बट कुछ देर बाद मिसेस पम्फ्री जो है वो वहाँ से निकल जाती हैं और वो ऐसा शो कर रही थी जैसे कि वो जाते ही तुरंत रूटीन को फॉलो करना, एकदम प्रॉपरली फॉलो करना शुरू कर देंगी। तो मिस्टर हेरियट उन लोगों को जाते हुए देखते हैं, वो ट्रिकी को देख रहे थे, वो कैसे चल रहा था, वो किसी तरह खुद को घसीटता हुआ लेकर जा रहा था। नरेटर जो है वो ट्रिकी के कोट को भी देखते हैं जो कि उसने पहना हुआ था और उसके पास ऐसे ही बहुत सारे कोट्स उसके वार्डरोब में भरे पड़े हैं, यहाँ तक कि उसके पास रेनी डे के लिए रेन कोट भी है। तो इस लाइन से हमें पता चलता है कि मिसेस पम्फ्री जो है वो बहुत ही ज़्यादा रिच लेडी थी और उनके पास बहुत ज़्यादा ही पैसा था और वो बहुत ज़्यादा पैसा अपने कुत्ते के ऊपर स्पेंड किया करती थी। तो अब नरेटर को पता था कि उनके पास जल्द ही ट्रिकी के बीमार पड़ने का फ़ोन कॉल आने वाला है और जैसा कि उन्होंने सोचा था वो कॉल जो है वो कुछ दिनों में ही आ जाता है। मिसेस पम्फ्री जो है वो बहुत ज़्यादा ही उदास लग रही थी। वो कहती हैं कि ट्रिकी जो है वो कुछ भी नहीं खा रहा है, यहाँ तक कि उसकी जो फेवरेट चीज़ें हैं वो भी नहीं खा रहा है और वो कंटिन्यूअसली वॉमिटिंग किए जा रहा है और वो पूरा दिन ऐसे ही पड़ा रहता है, कुछ करता भी नहीं है और कुछ खाता भी नहीं है। तो क्योंकि नरेटर जो है वो एक वेटनरी डॉक्टर थे तो उन्हें पता था कि ट्रिकी को ठीक करने का एक ही तरीका है कि वो कुछ भी करके कुछ दिनों के लिए ट्रिकी को उस घर से दूर ले जाएं। तो वो मिसेस पम्फ्री से कहते हैं कि ये अच्छा रहेगा कि हम ट्रिकी को हॉस्पिटलाइज कर दें और उसको
चौदह दिन के लिए ऑब्जर्वेशन में रखे।
तो ये सुनते ही मिसेस पम्फ्री जो है वो बेहोश सी हो जाती हैं और वो कहती हैं कि वो श्योर है कि ट्रिकी अगर उन्हें रोज़ नहीं देखेगा तो वो मर ही जाएगा। लेकिन जो नरेटर है वो अपने बातों पर अड़े रहते हैं और वो उनसे कहते हैं कि यही एक ऑप्शन है ट्रिकी को ठीक करने का। तो अब जो नरेटर है वो सोचते हैं कि अब बिना किसी देरी के ट्रिकी को जल्द से जल्द हॉस्पिटल लाना ही अच्छा रहेगा। तो वो जाते हैं उनके घर। मिसेस पम्फ्री जो है वो बहुत ज़्यादा ही रो रही थी क्योंकि वो अपने डॉग को अपने से दूर नहीं करना चाहती थी। तो इसके बावजूद भी जो नरेटर है वो डॉग को उनसे लेते हैं, उसे एक ब्लैंकेट से रैप करते हैं और वो उसे अपने कार में रख लेते हैं। तो सारे स्टाफ को जगाया गया। जो सारी नौकरानियाँ थी वो इधर से उधर रश कर रही थी, भाग रही थी ताकि वो ट्रिकी का जो सारा सामान है वो उसे कार में दे सके, ताकि उसका जो डेली का सामान है वो उसे कार में रखवा सके। तो उसके सामान में आता था जैसे कि उसके दिन का बेड, उसके रात का बेड, उसका फेवरेट कुशन्स, उसके टॉयज़, उसके रबर रिंग्स, उसके ब्रेकफास्ट बोल, लंच बोल, उसका डिनर बोल। तो मिस्टर हेरियट को पता था कि इतना सब सामान जो है वो उनके गाड़ी में फिट नहीं होगा, तो वो वहाँ से जाने लगते हैं, यानी वो ड्राइव करना शुरू कर देते हैं। तो जैसे ही डॉक्टर ट्रिकी के साथ जा रहे होते हैं, मिसेस पम्फ्री जो है वो ट्रिकी का कोट फेंकती हैं जो कि वो पहना करता था उनकी कार की तरफ। तो जब नरेटर अपना कार जो है वो घुमा रहे थे, यानी अपने कार को टर्न कर रहे थे, तब वो अपने रियर मिरर में देखते हैं सब लोग जो है वो रो रहे होते हैं।
तो वो ट्रिकी को पैट करते हैं यानी थपथपाते हैं, जिस पर ट्रिकी जो है वो रिस्पॉन्ड करता है अपने पूंछ को हिलाते हुए। तो नरेटर जो है वो सोचते हैं और वो ट्रिकी को कहते हैं कि उन्हें पता है कि अभी ट्रिकी के अंदर एनर्जी नहीं है, लेकिन वो श्योरली ट्रिकी को ठीक करने का एक रास्ता खोज ही लेंगे। तो जैसे ही वो लोग हॉस्पिटल पहुंचते हैं, जो दूसरे डॉग्स थे वो डॉक्टर के सामने आकर जमा हो जाते हैं। ट्रिकी जो है वो उन सभी को देख रहा होता है और जब डॉक्टर ट्रिकी को कारपेट से बाहर निकालते हैं तो वो मूव भी नहीं कर पा रहा था, यानी वो हिल भी नहीं पा रहा था। जो दूसरे डॉग्स हैं वो ट्रिकी की जांच पड़ताल करते हैं कुछ देर, फिर वो सोचते हैं खुद से ही कि ये बहुत ही अनइंटरेस्टिंग ऑब्जेक्ट है, यानी उसके सामने ऐसे खड़े रहने का कोई फ़ायदा नहीं है, और वो सभी वहाँ से चले जाते हैं। फिर जो नरेटर है वो ट्रिकी के लिए बेड बनाते हैं एक वार्म बॉक्स में दूसरे डॉग्स के साथ। तो दो दिनों तक नरेटर जो है वो ट्रिकी को सिर्फ पानी ही देते हैं और कुछ नहीं देते हैं। तो दूसरा दिन जो ट्रिकी है वो अपने आसपास के जगहों पर घूमने लगता है उस प्लेस को देखने के लिए। तो तीसरा दिन वो भी आवाज़ निकालना शुरू कर देता है ताकि लोगों को पता चले कि उसे भी बाकी डॉग्स की तरह वहाँ से बाहर जाना है। तो नरेटर जो है वो उसका दरवाज़ा खोल देते हैं और ट्रिकी जो है वो बाहर आ जाता है। तभी जो और उसके जो फ्रेंड्स थे वो ट्रिकी को घेर लेते हैं। तो जो जो है वो एक ग्रे हाउंड था। तो फिर से कुछ देर जांच पड़ताल करने के बाद वो सभी गार्डन की तरफ चले जाते हैं और ट्रिकी भी उनके पीछे पीछे चला जाता है। फिर शाम को नरेटर जो है वो डिनर के टाइम पर वहीं पर रहते हैं और वो उन सभी को देख रहे होते हैं, स्पेशली ट्रिस्टान को जो कि फूड पर स्लोपिंग कर रहा था। सभी लोग अपने पूरे स्पीड के साथ खा रहे थे, जितना जल्दी जल्दी हो सके उतना जल्दी जल्दी खा रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि अगर वो जल्दी नहीं खाएंगे और अगर दूसरे डॉग्स का खाना उनसे जल्दी ख़त्म हो जाता है फिर दूसरे डॉग्स जो है वो उनके खाने पर हमला कर देंगे। इसलिए सब लोग अपना खाना जो है वो जल्दी जल्दी खा रहे होते हैं। तो जब सभी कुत्ते अपना खाना जो है वो ख़त्म कर लेते हैं तब ट्रिकी जो है वो उन शाइनिंग बॉल्स को देखने जाता है और वो कुछ बॉल्स को लिक भी करता है। तो उसके दूसरे दिन एक एक्स्ट्रा बॉल ट्रिकी के लिए रखा जाता है और नरेटर जो है वो बहुत ज़्यादा ही खुश थे ये देखकर कि ट्रिकी जो है वो अपने बॉल की तरफ भागा भागा जा रहा था और वो जल्द ही ठीक होना शुरू कर देता है। उसे किसी प्रकार का कोई भी मेडिसिनल ट्रीटमेंट नहीं दिया गया था, बल्कि वो पूरे दिन दूसरे डॉग्स के साथ खेला करता था, उनके साथ कूदा करता था। वे सभी मिलकर एक साथ खेला करते थे, एक दूसरे के ऊपर कूदा करते थे, एक दूसरे के ऊपर वॉक किया करते थे, एक दूसरे को स्क्वैश किया करते थे। थे उन्होंने ट्रिकी को फैमिली मेम्बर एक्सेप्ट कर लिया था। ऑल दो ट्रिकी जो है वो उन सभी से अलग था, क्योंकि ट्रिकी का कुछ ज़्यादा ही ख्याल रखा जाता था। वो एक उसकी जो मालकिन थी वो बहुत ज़्यादा ही रिच थी और उसका बहुत ज़्यादा ही अच्छे से ख्याल रखा जाता था, जबकि दूसरे कुत्तों का ऐसा नहीं था।
तो ट्रिकी भी बाकी कुत्तों की तरह खाने के लिए झगड़ना शुरू कर देता है। ऑल दो जो दूसरे कुत्ते थे वो उससे थोड़े साइज में लार्जर थे, थोड़े से लंबे थे। रात को ट्रिकी भी हेन हाउस में चूहों का शिकार किया करता था और वो बहुत ज़्यादा ही इंजॉय कर रहा था क्योंकि उसने ये सब चीज़ें पहले नहीं की थी। खैर दूसरी तरफ मिसेस पम्फ्री जो है वो दिन में बारह बार कॉल किया करती थी ट्रिकी का इंक्वायरी लेने के लिए। वो मिस्टर हेरियट से बहुत सारे क्वेश्चंस किया करती थी, जैसे कि ट्रिकी का कुशन्स जो है वो रेगुलरली बदला जा रहा है या नहीं, या उसका कोट जो है वो वेदर के हिसाब से उसे पहनाया जा रहा है या नहीं, वगैरह वगैरह। तो मिस्टर हेरियट इस पर इन सारे क्वेश्चंस को अवॉइड किया करते थे। तो इस पर जो मिस्टर हेरियट है वो मिसेस पम्फ्री से कहते हैं कि ट्रिकी जो है वो अब बहुत ही अच्छा कर रहा है और वो बहुत जल्द ही रिकवर हो रहा है। मिसेस पम्फ्री चाहती थी कि ट्रिकी जो है वो बहुत ही जल्द रिकवर हो जाए, तो वो क्या करने लगती है, वो दो डज़न एग जो है वो रोज़ भेजने लगती है ट्रिकी के लिए। लेकिन मिस्टर हेरियट और उनके जो पार्टनर्स थे वो दो दो एग्स ब्रेकफास्ट में खाने लगते हैं, यानी कि यानी कि वो उन एग्स को ट्रिकी को ना देकर खुद ही दो दो एग्स ब्रेकफास्ट में खाने लगते हैं। फिर मिसेस पम्फ्री ट्रिकी के खून की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए बॉटल्स ऑफ वाइन्स भेजने लगती हैं ट्रिकी के लिए। तो अब मिस्टर हेरियट का डेली हैबिट हो गया था, वो दो ग्लासेस ऑफ वाइन लंच के पहले लेते थे और कुछ ग्लासेस लंच के साथ लेते थे। और हद तो तब हो गई जब मिसेस पम्फ्री ट्रिकी के लिए ब्रांडी भिजवाने लगी। तो इस टाइम मिस्टर हेरियट जो है वो बिलीव नहीं कर पा रहे थे कि मिसेस पम्फ्री जो है वो सचमुच ट्रिकी को ब्रांडी देना चाहती हैं। तो ये जो ब्रांडी था ये वो लोग आपस में ही शेयर कर लिया करते थे। तो उन दिनों मिस्टर हेरियट के लिए बहुत ही खुशी भरा दिन था, क्योंकि उन दिनों वो अपना ब्रेकफास्ट जो है वो एक्स्ट्रा एग्स के साथ स्टार्ट किया करते थे। फिर वो लंच में कुछ ग्लासेस ऑफ वाइन पिया करते थे और डे का जो एंडिंग था वो उसे ब्रांडी के साथ ख़त्म किया करते थे। तो इन सभी चीज़ों की वजह से वो ट्रिकी को एक परमानेंट गेस्ट बनाकर रखना चाहते थे उस सर्जरी पर, और वो सचमुच चाहते थे कि ट्रिकी जो है वो यहाँ पर हमेशा के लिए रह जाए। लेकिन फिर वो रियलाइज़ करते हैं कि मिसेस पम्फ्री जो कि ट्रिकी का एक मदर की तरह ख्याल रखती थी, वो कितना ट्रिकी के लिए सफ़र कर रही थी और वो ट्रिकी को जल्द से जल्द मिलना चाहती थी और वो जल्द से जल्द ट्रिकी को वापस बुलाना चाहती थी।
तो चौदह दिन बाद ट्रिकी जो है वो रेडी था अपने घर जाने के लिए।
तो मिस्टर हेरियट मिसेस पम्फ्री को कॉल करते हैं ताकि वो वहाँ पर आकर ट्रिकी को ले जाएं। तो कुछ ही मिनटों में एक बड़ी सी ब्लैक कार जो है वो बाहर आकर खड़ी हो जाती है। एक चौफर जो है वो गेट को खोलता है और मिसेस पम्फ्री जो है वो अंदर बैठी हुई रहती हैं। वो बहुत ज़्यादा ही नर्वस और एक्साइटेड भी रहती हैं ट्रिकी से मिलने के लिए। फिर वो नर्वसनेस में डॉक्टर से पूछती हैं कि ट्रिकी कैसा है, तो इस पर मिस्टर हेरियट जो है वो पॉजिटिवली रिप्लाई करते हैं।
फिर मिस्टर हेरियट अंदर जाकर ट्रिकी को लाते हैं। तो जब मिस्टर हेरियट गार्डन में जाते हैं जो कि घर के पीछे था, तो वो देखते हैं कि सारे कुत्ते जो है वो गार्डन में घूम रहे होते हैं और ट्रिकी जो है वो उन सभी के बीच में बैठा हुआ रहता है। तो ट्रिकी जो है वो बहुत ही अच्छी तरह से रिकवर हो गया था इन दो हफ्तों में। वो बहुत ज़्यादा ही हेल्दी दिख रहा था और वो कुत्तों के साथ खेला भी करता था और उसका जो चेस्ट है वो ग्राउंड में टच भी हो रहा था। वो एक बहुत ही अच्छा मस्कुलर डॉग बन गया था दो हफ्तों में। तो जब मिस्टर हेरियट ट्रिकी को लेकर घर के फ्रंट में जाते हैं तो वो देखते हैं कि चौफर जो है वो अभी भी आ, कार के डोर को पकड़े हुए खड़ा है और जैसे ही ट्रिकी अपने मदर लाइक मिस्ट्रेस को देखता है, यानी कि अपने माँ की तरह मालकिन को देखता है, तो वो बहुत ज़्यादा ही खुश हो जाता है। वो दौड़ कर जाता है और जंप करके मिसेस पम्फ्री के लैप में बैठ जाता है और उनके फेस को लिक करने लगता है और एक्साइटमेंट में भौंकने लगता है। बात तो जब ये सब कुछ हो रहा होता है तब चौफर और मिस्टर हेरियट मिलकर ट्रिकी का जो सामान था वो सब कार में रखवा रहे होते हैं, जो कि लास्ट फोर्टीन डेज में यूज़ भी नहीं हुआ था। तो जब मिसेस पम्फ्री जा रही होती हैं तो वो विंडो से ऐसे अपना फेस बाहर निकाल कर मिस्टर हेरियट की तरफ देखती हैं और उनके आंखों में आंसू होते हैं और वो कहती हैं कि वो मिस्टर हेरियट को उन्होंने जो किया है उसके लिए थैंक्स नहीं कर सकती और वो कहती हैं this is a triumph of surgery, यानी कि जो ट्रीटमेंट ट्रिकी को दिया गया था वो सक्सेसफुल हो गया है। तो दैट्स इट, ये था हमारा chapter a triumph of surgery. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो जाते जाते उस सब्सक्राइब के बटन को दबाकर जाना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, और मेरी इस मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, खुश रहिए।